तो वीडियो देख के आपको आइडिया हो ही गया होगा कि हम इस वीडियो में किस बारे में बात करने वाले हैं। तो हम बात करने वाले हैं Yamaha R15M या फिर V4 के Back Panel की, जो कि दोस्तों ब्रोकन की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा दे रहा है, काफ़ी सारे कमेंट है। तो उसी को देखते हुए मैं यहाँ पर आपको तीन से चार ऐसे बेस्ट सॉल्यूशन बताऊंगा जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होंगे। तो हम यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों कस्टम टाइल की, सेकंड हम यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों प्लास्टिक वेल्डिंग की, थर्ड हम यहाँ पर आपको दिखाएंगे दोस्तों ग्रैब रेल, एंड फोर्थ हम यहाँ पर दिखाएंगे आरटीआर की ग्रैब रेल। तो हम ये चारों वे आपको बताएंगे जो कि आपके लिए कन्वीनियंट हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है पहले हम उसको दिखाते हैं कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या आ रही है R15M और V4 के अंदर।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारी R15 V4। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि पीछे की तरफ से जो पैनल है दोस्तों वो ब्रेक हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ग्लू है दोस्तों वो काफ़ी लूज़ आता है, जो जॉइंट है दोस्तों इसका काफ़ी सॉफ्ट है, इसी वजह से रिमूव हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके का प्ले है जो कि काफ़ी ज़्यादा वियर्ड है। तो यहाँ पर मैं सीट को ओपन करके आपको दिखाना चाहूँ अंदर की तरफ जो क्रैक है वो कहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर V4 के ओनर्स अच्छे से जानते हैं कि वो क्या प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये काफ़ी फाइन सा क्रैक है जो यहाँ पर आता है और ईजिली यहाँ पर ये डिबेल्ड हो जाता है और यहाँ पर पैनल बाहर निकल के आ जाता है। यहाँ पर आप बाइक देख सकते हैं, अभी ये बहुत ज़्यादा चली भी नहीं है दोस्तों। यहाँ पर आप ओडोमीटर के अंदर देख पाएंगे 530 किलोमीटर ओनली यहाँ पर ये चली है। तो न्यू बाइक्स के अंदर भी प्रॉब्लम है। और मैं आपको एक केस दिखाना चाहता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से Back Panel टूटा हुआ है। तो यहाँ पर जो न्यू कॉस्ट आती है दोस्तों, एक साइड के पैनल की कॉस्ट आती है तकरीबन 2000 के समथिंग। तो दोनों पैनल आपको कॉस्ट करते हैं 4000 के समथिंग। प्राइस स्लाइटली ऊपर नीचे हो सकता है depend on your area. But यहाँ पर दोस्तों वर्थ it नहीं है एक न्यू बाइक पे 4000 यहाँ पर वेस्ट करना। अगर आप दोस्तों इसको रिप्लेस भी करा लेंगे तो भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक जो हमारे कस्टमर थे उन्होंने two to three time change कराया बट कोई मतलब नहीं निकला। तो बेटर देन है कि हम इसका एक अल्टरनेट सॉल्यूशन निकालें। तो वही सॉल्यूशन देखते हुए मैं यहाँ पर आपको वीडियोस दिखाता हूँ कि क्या क्या सॉल्यूशंस होने वाले हैं।
तो यहाँ पर फर्स्ट सॉल्यूशन की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये होने वाला है दोस्तों ग्रैब गार्ड। तो यहाँ पर आपको सीधा रिमूव करना है साइड के दो नट्स को जो कि आपके फुटरेस्ट के होते हैं। तो सीधा आप खुद से भी कर सकते हैं, DIY प्रोसेस है। तो यहाँ पर आपको सीधा नट्स को रिमूव कर देना है एंड यहाँ पर सीधा आपको फिक्स कर देना है। तो अब आप यहाँ पे बाइक का लुक देख सकते हैं किस तरीके से लुक करेगी। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस मिलते हैं, वो मैं आपको दिखा दूंगा। साथ ही एक चीज़ मैं बता देना चाहूँ दोस्तों, सम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है, कुछ लोगों के लिए यूजलेस हो सकता है। तो प्लीज़ नीचे इस चीज़ के लिए कोट मत करिएगा कि आपने बाइक का लुक ख़राब कर दिया। वो डिपेंड करता है दोस्तों कि सामने वाले की प्रायोरिटी क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर आपको metallic red, white, blue, black and दोस्तों ऑल कलर मिल जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप अगर इसको बाई करना चाहते हैं तो आप हमें हमारे Instagram पे कांटेक्ट करिए, हमारा Instagram चैनल है, यहाँ पर आप जाके दोस्तों प्राइस वगैरह के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है यहाँ पर आप जाके बाई कर सकते हैं। वन थिंग दोस्तों, यहाँ पर सीओडी नहीं होगा, प्री पेमेंट ही होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने काफ़ी सारे कस्टमर्स को यहाँ पर ये प्रोडक्ट डिलीवर्ड किया है, तो यहाँ पर आप ले सकते हैं। ये मोटोफ्यूजो की तरफ से हम मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं। तो यहाँ पर आप ये चीज़ कर पाएंगे, अपनी बाइक को और ज़्यादा जो पीछे वाला पैनल है दोस्तों उसको सेव कर पाएंगे।
यहाँ पर आपने कस्टमर्स के रिव्यू देखे ही होंगे दोस्तों। तो यहाँ पर अगर आप इंटरेस्टेड है बाई करने के अंदर तो आप हमें Instagram पे कांटेक्ट करिएगा। सेकंड ऑप्शन की यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये होने वाली है दोस्तों ग्लू गन, जिसकी हेल्प से दोस्तों आप यहाँ पर ग्लू वेल्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पर एक प्लास्टिक की दोस्तों पाइप आती है, इससे यहाँ पर एक फिक्स कर जाता है। यहाँ पर दोस्तों एक हमारे जो कस्टमर उन्होंने टू टू थ्री टाइम्स करवाया था जैसा कि मैंने बताया था, बट कोई मतलब नहीं निकला। तो यहाँ पर बेटर है कि आप अल्टरनेट सॉल्यूशंस पे जाइए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फेविक्विक के हेल्प से भी यहाँ पर कार्डबोर्ड के साथ फिक्स किया हुआ है। Not a so much reliable method, but दोस्तों यहाँ पर अगर आपका बजट नहीं है तो आप ये सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँ ये होने वाली है दोस्तों टैल। तो यहाँ पर ये टैल को बोला जाता है दोस्तों आर वन एम टैल। तो यहाँ पर बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करती है, आप अपनी बाइक के अंदर करवा सकते हैं। ये भी दोस्तों हम आपके लिए डिलीवर करवा देंगे, हमारे पास ये स्टॉक है। तो यहाँ पर ये वी थ्री के ऊपर हमने दोस्तों कम्प्लीटली दिखा रखा है, आपको वीडियो के नीचे दोस्तों लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं कि कैसे आप इसको लगा पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस करती है। जो वी थ्री वी फोर है दोस्तों उसका पीछे वाला जो पैनल है वो काफ़ी पतला आता है, आगे से बाइक तो काफ़ी ह्यूज है बट पीछे की तरफ से काफ़ी पतली है। तो यहाँ पर ये बाइक के लुक को तो एनहेंस करेगी, साथ में आपको एक ऑल्टरनेट सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर कंप्लीट अगर आपको ये वीडियो देखना है तो आप नीचे हमारे डिस्क्रिप्शन को चेकआउट करिएगा। तो यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो इस तरीके से आप पीछे की तरफ से पैनल को रिमूव करिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डायरेक्टली इसको फिट करवा देना है। फिटिंग प्रोसेस दोस्तों काफ़ी ईजी है, ड्रिलिंग वगैरह करना है तो यहाँ पर आप वीडियो के अंदर सब कुछ आपको मिल जाएगा कैसे आप ये कर पाएंगे। एक एक चीज़ हमने यहाँ पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है। एज यूजुअल अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो हमारे Instagram पे कांटेक्ट करिएगा दोस्तों। सीओडी नहीं होगा, again I am saying to you, क्योंकि प्राइवेट कुरियर की वजह से दोस्तों हम नहीं करते हैं। शिपिंग चार्जेस अलग ही होंगे दोस्तों, प्राइस के अंदर इंक्लूड नहीं होंगे। वो डिपेंड करता है कि प्रोडक्ट के साइज़ क्या, आप कौन सा प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं और आपका डिस्टेंस क्या है। यहाँ पर आप ये चीज़ कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों अब आप यहाँ पर बाइक का लुक देख सकते हैं कि कितना अट्रैक्टिव ये लुक करेगा। साथ ही आप यहाँ पर सीट को माउंट कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर आप अपने प्लेन को भी राइड करवा सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा लुक दे रही है। एक दोस्तों आती है एक और वाली टैल जिसके अंदर दोस्तों पीछे राइडर बैठ नहीं पाता, वो थोड़ी ज़्यादा कॉस्ट करती है, बट यहाँ पर वो और भी ज़्यादा हैवी होती है और और भी ज़्यादा बाइक के लुक को इन्हेंस करती है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपनी बाइक के अंदर जो लगा रखा है वो ये वाला लगा रखा है। यहाँ पर आप टाइल भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी मल्टी कलर के अंदर ये टाइल है। इसका भी हमने कंप्लीट वीडियो बना रखा है, आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। सो, अब मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ थर्ड ऑप्शन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये होने वाली ग्रैब रेल। तो ये भी दोस्तों आप सीधा लगवा सकते हैं। इसके अंदर कुछ ऑल्ट्रेशन करनी पड़ती है, उसके रिगार्डिंग हमने वीडियो बना रखा है कैसे आप इसको बाई कर सकते हैं, कहाँ से बाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक छोटी सी आपको यहीं एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ दोस्तों। ये हमारे पास नहीं मिलेगी, आपको जाना होगा अपाचे के शोरूम आर टी आर की। आपको 160 जो सीसी बाइक आती है 2018 जो मॉडल है बी एस फोर, उसकी ही ग्रैब रेल यहाँ पर लगेगी। तो उस ग्रैब रेल को आप सीधा माउंट करवा दीजिए और आपकी दोस्तों जो टूटने वाली प्रॉब्लम है क्रैक, वो प्रॉब्लम यहाँ से रिजॉल्व हो जाएगी। तो ये एक और भी बेटर सॉल्यूशन है।
बाकी यहाँ पर दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग जा सकते हैं, जो आपका बजट आपको अलाउ करता है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जा सकते हैं। आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स है, दैट वाई मैंने सोचा कि आपके लिए एवरी सेगमेंट के मैं ऑप्शंस दिखा दूँ ताकि आपके मन के अंदर कोई डाउट ना रहे। सो आई होप सो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो सून हम और भी दोस्तों यहाँ पर आपके लिए वीडियोज़ लाने वाले हैं लाइक फुट पैक्स, जो कि दोस्तों एक न्यू वर्जन है। सो, दोस्तों मिलते हैं कुछ ऐसे वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून, थैंक यू.